आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न में पूछा गया है कि स्ट्रेटोस्फीयर में जो हमारी ओजोन परत पाई जाती है तो हमें बोला गया है कि स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन किसके द्वारा पहचानी जाती है, ठीक है। तो दोस्तों हमें बताना है कि स्ट्रेटोस्फीयर में जो हमारी ओजोन है वो किसके द्वारा पहचानी जाती है। तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि जो हमारी ओजोन परत होती है, ठीक है, ओजोन परत ये हमारे स्ट्रेटोस्फीयर मतलब कि समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है। और ये समताप मंडल का जो भाग होता है ये हमारे किसमें आता है, क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग हमारा क्या कहलाता है, वो कहलाता है हमारा समताप मंडल, जहाँ पर हमारी ओजोन की परत पाई जाती है, ठीक है। अब दोस्तों हम जानते हैं कि जो हमारी ओजोन की परत का नुकसान होता है, जिसे हम कहते हैं ओजोन परत का क्षय होना, ठीक है। तो ये दोस्तों जो हमारी ओजोन परत का जो क्षय होता है ये मुख्यतः कौन सी गैस के कारण होता है, वो होती है हमारी कार क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण, ठीक है। तो इसे हम जानते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। इसे हम दोस्तों शॉर्ट में क्या बोलते हैं, इसे हम शॉर्ट में सीएफसी गैसें भी कहते हैं, ठीक है। तो ये है दोस्तों सीएफसी गैस जो कि हमारे प्रशीतक, ठीक है, और ये हमारे रेफ्रिजरेटर इनसे निकलने वाली गैस है, ठीक है। और ये जो गैस है ये अत्यधिक मात्रा में हमारी ओजोन परत का नाश करता है, जो कि हमारे समताप मंडल में स्थित है, ठीक है। और इसी के जरिए दोस्तों हम क्या करते हैं, हमारी ओजोन परत का पहचान होती है, क्योंकि दोस्तों जब हमारी सीएफसी गैसें समताप मंडल में प्रवेश करती है तो ये हमारी अभिक्रिया के दौरान ये क्या करती है, ये ओजोन परत को कम करनी चालू कर देती है और इसी कारण से हमें ओजोन परत का वहां पर पहचान होता है कि वहां पर ओजोन परत का नाश हो रहा है, ठीक है। और दोस्तों ये जो हमारी सीएफसी गैसें हैं इसका जो सूत्र होता है, ये जो हमारा फॉर्मूला होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, इसका सूत्र क्या होता है, कार्बन का एक परमाणु, ठीक है, फ्लोरीन का दो परमाणु और क्लोरीन का दो परमाणु, ये होता है इसका फॉर्मूला। इसलिए दोस्तों हम इसे कहते हैं chlorofluorocarbon C F two C L two. तो ये हो गया दोस्तों इसका फॉर्मूला। और इसके जरिए हम क्या कहते हैं, हम ओजोन परत के क्षय होने को यहाँ पर इस तरह से क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा प्रदर्शित करते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि इस तरह से इसकी पहचान करते हैं। अगर दोस्तों मैं ओजोन की बात करूं तो ओजोन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, ओजोन को हम जानते हैं O3 के तौर पे, यहाँ पर ऑक्सीजन के तीन मॉलिक्यूल से मिलकर ओजोन बना हुआ होता है और यही सीएफसी गैसें हैं जो मुख्य जिम्मेदार होती है ओजोन परत के क्षय होने का, ठीक है। तो अब दोस्तों हम देखते हैं कि कौन सा हमारा विकल्प यहाँ पर सही होगा। सबसे पहला विकल्प है दोस्तों जो कि हमें दिया गया है C F two C L two. तो यही दोस्तों हमारे क्या है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जिसके जरिए हम ओजोन की पहचान करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये विकल्प हमारा बिल्कुल सही होगा और यही गैसें हमारी ओजोन परत के क्षरण में योगदान देती है। उसी तरह से यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन बी पे है सी सेवन एफ सिक्सटीन, तो ये ऑप्शन दोस्तों हमारा गलत होगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों हम जानते हैं कि जो सी सेवन है यहाँ पर सात कार्बन है, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन गलत होगा। उसी तरह से यहाँ पर हमारे पास है C six H six C L six, तो ये ऑप्शन भी गलत होगा। और यहाँ पर हमारे पास है सी सिक्स एफ सिक्स, तो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन भी हमारा क्या होगा, गलत होगा।
इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन ए है, जो कि हमारे पास है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।